हलो दोस्तों वेल्कम बैक टो अनदर न्यू ब्लॉग मैं हूं दिनेशिंगा दोस्तों जैसे कि आप सब सब्सक्राइब दोस्तों चलते हैं अभी हम हैं सोनारी वाला रोड में आप देख सकते कितना सुन्दर व्यू है यहां का और हम लोग अभी जा रहे हैं कदमा तो वीडियो में बने रही है व्यू क्या ही जबर्दस लग रहा है दोस्तों चलिए ठोड़ दिर में कदमा पहुंच जाएंगे भी आपको दिखाते हैं पंडाल किस तरह से बन रहा है कौन-कौन सा जूला आ रहा है कैसा त्यारी है इस बार का थीम कह सब जीज़ आपको बताने वाले हैं दोस्तों अभी हम कदमा पहुंच चुक है अब सामने देख सकते हैं कदमा रंकिनी मंदिर और कुछी दूर में है मैदान जहां पर गनेश पुजा पंडाल बनता है देखिए कितना सुन्दर लग रहा है यह रंकिनी मंदिर और हम लोग जैश्ट मौशनी वाले हैं और देखिसके पनडाल किस तरह से 짧ंटाल सुरू हो चुका है चलिम आपको अंदर लेकर चलते हैं और दिखा थे अंदर से पंडाल किस तरह से लिख रहा है दोस्तों अभी हम पौँच चुक है कदमा गनेश्पुजा मैदान जहां पर इतना बड़ा पंडाल दोस्ति यहां पर बन रहा है आप देखिए इस बार यहां पर क्या बन रहा है और मेला का सारा जो सामान है सब कुछ आ चुका है बहुत बड़ा-बड़ा यहां पर मेला लगता दोस्तो और जमशेदपूर में स दिखनी रहा है जिससे हम पूछ से कि कि इस बाल का थीम क्या है बट मेरे को जैसे लग रहे कि एक महल टाइप का बन रहा है अज़िए थोड़ा सामने लेके चलते हैं और सामने सापको क्लोज दिखाते हैं कि इस बाल क्या है देखें कुछ लकड़ी से इस तरह से डिजाइन बनाया जा रहा है फिर इसको उपर यहां पर फिट किया जाएगा और यहां पर एक छोड़ा सा स्टेज है जो रैम थोड़ा उपर करके पंडाल बनता है यहां से सीरी से उपर हम लोग चलते हैं यहां का डेजाइन जो रहता है बहुत ही यूनिक रहता है हर साल देखिए अब ही काम सुरुई हुआ है और बहुत ही स्वीड में काम करता है जब में 5-6 दिन में पूरा पंडाल कम्प्रीट कर देता है बहुत ही बड़ा यह मैदन है, आप देखिए, पूरा एरिया में मेला बैठता है और बहुत ही बड़ा यहाँ का बिजली जूला आता है, और मेंको लगता है दो बिजली जूला आता है दोस्तों, तो इस वुगठ हम है कदमा गनेश पुजा पंडाल के बिलकुल ही सामने, आ ऑपर ड्रागेन वागरा का जूला है देखिए आचुका है यहां पर वह त्व जूला बैटता है जो बहुत ही बड़ा सकता कहता है पंडाल का पीछे वाला पोर्शन में पीछे साइड में भी बहुत भी बड़ा मेला लगता है और यह पूरा ही ए रिया को सील कर दिया तो ग भूला भूला के लिए बहुत कुछ आ चुका है, हाइडरोलिक वगएरा क्या क्या रहता है, प्रेन भी है एक तो, कुछी दिन बचा हुआ ये गनेश पूजा आने में, और यहां पे जो मेला है बहुत ही बड़ा लगने वाला है, लास्ट येर भी मैं आया था, आप सब ने कैसा लगता, कमेंट करके ज़रूर बताईए, तो चैनल में नहीं को सब्सक्राइब करना ना भूजे, तो मिलते हैं से नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए, टाटा,